सभी मित्रों को जय जय सिया राम। प्रभु श्री राम एवं हनुमान जी की कृपा हमारे सभी मित्रों पर बनी रहे, यही हमारी मंगल कामना है। तो आइए आज आपको हम बताएंगे कि हनुमान जन्मोत्सव कब कब है। अतुलित बलधामं हेम शैलाभ देहम दनुजबन कृशानु ज्ञानी नाम अग्रगण्यम सकल गुण निधानम बानरानाम धीशम रघुपति प्रिय भक्तम बात जातंग नमामि। हनुमान जी आज भी इस कलयुग में भी चारों युग में चारों युग पर ताप तुम्हारा है प्रसिद्ध जगत उजियारा। हनुमान जी चारों युगों में रहते हैं, जहां जहां राम कथा का आयोजन होता है वहां हनुमान जी पहले से ही मौजूद रहते हैं, क्योंकि हनुमान जी सशरीर इस पृथ्वी पर हैं। उन्हें माता सीता का आशीर्वाद प्राप्त है अजर अमर होने का। हनुमान जी के स्मरण मात्र से हनुमान जी का नाम सिर्फ मन में आ जाए तो आपके सारे संकटों का नाश हो जाएगा। गोस्वामी तुलसीदास जी हनुमान चालीसा में लिखते हैं कि संकट कटे मिटे सब पीरा, जो सुमिरे हनुमत बल बीरा। तो आइए आपको हम बताते हैं कि हनुमान जयंती कब है। ऐसे हनुमान जयंती एक बार और मनाया जाता है, चैत्र छोड़ के, चैत्र पूर्णिमा को छोड़ के कार्तिक महीने में भी हनुमान जयंती लोग मनाते हैं। तो आइए, चैत्र पूर्णिमा 23 अप्रैल को तीन बजकर पच्चीस मिनट पर शुरू होगी और 24 अप्रैल को यानी अगले दिन सुबह पाँच बजकर अठारह मिनट पर इसका समापन होगा। ऐसे में हनुमान जयंती का त्योहार 23 अप्रैल दिन मंगलवार को ही मनाया जाएगा। अगर हनुमान जयंती जब शनिवार और मंगलवार को पड़ता है तो इसका और भी ज़्यादा महत्व बढ़ जाता है।
हनुमान जन्मोत्सव पर बजरंग बली की पूजा के इस बार दो शुभ मुहूर्त हैं। पहला शुभ मुहूर्त सुबह में है, जबकि दूसरा मुहूर्त रात्रि काल में है। तो पहला शुभ मुहूर्त जो सुबह का है, तेईस अप्रैल को सुबह नौ बजकर तीन मिनट से दोपहर एक बजकर अंठावन मिनट तक, और दूसरा मुहूर्त तेईस अप्रैल को रात आठ बजकर चौदह मिनट से लेकर रात नौ बजकर पैंतीस मिनट तक। हनुमान जी की पूजा करने की सरल विधि सबसे पहले ब्रह्म मुहूर्त में स्नान ध्यान करके और हनुमान जी की पूजा का संकल्प लें। हनुमान जी की पूजा अबुझ मुहूर्त देखकर ही करें। सबसे पहले उत्तर पूर्व दिशा में चौकी पर लाल कपड़ा बिछाएँ। हनुमान जी के साथ साथ वहां श्री राम दरबार का भी चित्र जरूर होना चाहिए। हनुमान जी को लाल और राम जी को पीले फूल अर्पित करें और लड्डू के साथ साथ हनुमान जी को तुलसी दल भी अर्पित करें। पहले श्री राम के मंत्र ओम राम रामाय नमः का जाप करें, फिर हनुमान जी के मंत्र ओम हंग हनुमते नमः का जाप करें। अगर आप आर्थिक स्थिति में सुधार लाना चाहते हैं तो हनुमान जयंती के दिन एक काम जरूर करें। एक बरगद का पत्ता ले लें और उसे स्वच्छ कर लें, माने साफ करके धो लें, और इसके बाद उस पत्ते को हनुमान जी के सामने रख दें, पूजा करें। उसके बाद इस पत्ते पर केसर का, केसर से श्री प्रभु श्री राम का नाम लिखें। पूजा समाप्त होने के बाद इस पत्ते को अपने पर्स या तिजोरी में रख दें। ऐसा करने से आपकी आर्थिक स्थिति में।